नमस्कार, स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रत्नसेन भारती। आज हम बात करेंगे noto को लेकर। आपने एक रुपये से लेकर दो हजार रुपये तक का नोट देखा होगा, लेकिन अब इनमें से कई नोट हैं जो चलन से बाहर हो गए। PM Modi के प्रधानमंत्री बनने के बाद नोटबंदी हुआ, जिसमें कई नोट चलन से बाहर हो गए, लेकिन कई नोट चलन में आए। इसमें दो हजार का नोट चलन में आया। इस नोट के चलन में आने के बाद कहा गया कि इस नोट के आने के बाद से लोगों को कम परेशानी का सामना करना पड़ेगा, लेकिन जब ATM से 2000 के नोट निकलता है तो उसके छुट्टे कराने में लोगों के पसीने छूट जाते हैं। noto की बात करते हुए आज हम बात करेंगे जीरो रुपये के नोट के बारे में। क्या आपको पता है कि देश में कभी शून्य रुपये का नोट भी छपता था? अगर आप इस शून्य रुपये के नोट के बारे में नहीं जानते हैं तो आइए हम आपको इसके बारे में विस्तार से इसकी पूरी कहानी बताते हैं। तो ये बात करते हैं शून्य रुपये के नोट के बारे में। यह बात साल 2007 की है, जब रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने शून्य रुपये के नोट छापे थे। आपको बता दें कि दक्षिण भारत की एक नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन ने जीरो रुपये के नोट को प्रिंट किया था। तमिलनाडु स्थित फिफ्थ पिलर नाम की इस एनजीओ ने जीरो रुपये के noto को छाप दिए थे। ये नोट चार भाषाओं में थे, हिंदी, तेलुगु, कन्नड़ और मलयालम में छापे गए थे। आइए अब जान लेते हैं इस नोट के छापने के पीछे क्या मकसद था। दरअसल इस नोट के छापने के पीछे मकसद यह था कि भ्रष्टाचार और काले धन के खिलाफ लोगों को जागरूक किया जा सके। भ्रष्टाचार और काले धन के खिलाफ की लड़ाई में जीरो रुपये वाले नोट को हथियार बनाया गया था। अलग-अलग भाषाओं में छपे इस noto पर लिखा था, अगर कोई रिश्वत मांगे तो इस नोट को दें और मामले को हमें बताएं। फिफ्थ पिलर संस्था ने भ्रष्टाचार को खत्म करने के लिए जीरो रुपये के 30 लाख नोट छापे थे। इसमें अकेले तमिलनाडु में 25 लाख से अधिक के नोट बांटे गए थे। पूरे देश में करीब 30 लाख नोट बांटे गए थे। फिफ्थ पिलर के संस्थापक ने अपने वॉलंटियर्स के द्वारा रेलवे स्टेशन से होकर हर चौक चौराहों और बाजारों में जीरो रुपये के नोट बंटवाए थे। इस नोट के साथ एक पर्चा भी लोगों को दिया गया था, जिस पर लोगों को जागरूक करने के लिए उनके अधिकार से जुड़ी जानकारी छापी गई थी। फिफ्थ पिलर संस्था पिछले पाँच वर्षों से दक्षिण भारत के 1200 स्कूल, कॉलेज और लोगों को भी जागरूक कर लोगों को करप्शन के खिलाफ जागरूक कर रही है, जिस पर लोगों से साइन करवाए जा रहे हैं। इस पर अब तक पाँच लाख से अधिक लोगों ने हस्ताक्षर किए हैं। इस नोट पर लिखा है कि ना तो मैं रिश्वत लूंगा और ना ही दूंगा। जब इस नोट की शुरुआत हुई थी तो तमिलनाडु के बारह जिलों में फिफ्थ पिलर के सेंटर बनाया गया था। इसका मुख्यालय चेन्नई में और बेंगलुरु, हैदराबाद, दिल्ली और राजस्थान के पाली में था। जीरो रुपये के इस नोट पर राष्ट्रपिता महात्मा गांधी का चित्र भी छपा हुआ था और नोट के नीचे बिल्कुल दाईं तरफ संस्था के फोन नंबर और ईमेल आईडी भी छपा हुआ था। देश में भ्रष्टाचार को कम करने के लिए फिफ्थ पिलर नाम की एनजीओ ने शून्य रुपये का नोट चलाया था। देश के कई ऐसी संस्थाएं हैं जो देश से मुनाफाखोरी को कम करने के लिए कई तरह के काम करती रही है। ऐसे में फिफ्थ पिलर नाम की संस्था ने भी यह अनोखा काम किया है। तो अब तक हमने जाना कि जीरो रुपये का जो नोट है वो कब छपा और आरबीआई ने उसे किस तरह से छपवाया था। तो ये थी noto को लेकर जानकारी। बिहार और बिहार से जुड़ी हुई और भी ऐसे ही खबरों के लिए बने रहें Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाजत, धन्यवाद।